और चुनावी मौसम में झारखंड और झारखंडियत अचानक से जिंदा हो जाती है। देखिए, हेमंत सोरेन जेल गए तो जेल जाने के बाद अब तक हेमंत सोरेन का मुद्दा यही है कि एक झारखंडी, एक आदिवासी को ईडी परेशान कर रही है, केंद्र सरकार परेशान कर रही है। और अब ईडी की रडार पर amba prasad है। आज amba prasad से ईडी की पूछताछ चल रही है। अब भी ईडी के दफ्तर में amba prasad ईडी के सवालों का जवाब दे रही हैं। लेकिन उससे पहले amba prasad ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला। मास्टर स्ट्रोक क्या खेला, यूं समझ लीजिए कि गेंद सीधे बाउंड्री के पार पहुंचा दी। कैसे? इस मास्टर स्ट्रोक को देखिए, समझिए और amba prasad के इस नए अंदाज का आनंद उठाइए। मां कसम झारखंडियत की खुशबू आएगी इस रिपोर्ट में। देखिए इस रिपोर्ट को, टीवी पैंतालीस की ये खास रिपोर्ट।
विधायक amba prasad का आज नया अंदाज नजर आया। आज ईडी कार्यालय जाने से पहले amba prasad रांची के प्रेस क्लब पहुंची और अपना सरहुल पर गाया हुआ गाना लॉन्च किया।
फूल गेलक रे फुलियो गेल रे सरी कुसुम धुपे धोपा। अम्बा डायरे कोइलो कुहू कुहू गावे, अम्बा डायरे कोइलो कुहू कुहू गावे, हाय रे हाय जिया हर साय। तो हमारे कलाकार हैं झारखंड के, उनके रिस्पेक्ट पे ये गाना गाए हैं और बहुत ही कम संसाधन में, बहुत ही कम समय में, एक घंटे में हम लोग गाना रिकॉर्ड करे हैं। आ, मंगल जी हमारे साथ अभी नहीं है, उन्होंने गाना लिखा है और सोनू जी हैं जो पूरा मैनेज किए हैं सारा चीज़। मोनू जी जो पतरातू के ही रहने वाले हैं और काफ़ी पहले आके हमसे मिले थे, अपने जो यहाँ पे कलाकार लोगों को जो परेशानी हो रही है उससे हमको अवगत कराएं। और निश्चित रूप से मैं जितना बन पड़ेगा मैं ज़रूर चाहूँगी कि हमारा यहाँ का जो जितने भी कलाकार हैं वो मोटिवेट हो और भी अच्छा यहाँ के गीत संगीत नृत्य यहाँ के ट्रेडिशन को प्रमोट करें। सरहुल में लोग इसको बजा के इस पे क्योंकि ये हैप्पी सॉन्ग है और ज़रूर लोग आपको इस गाना में नाचते गाते दिखेंगे सरहुल में।
एक गीत कई निशाने, सरहुल पर गाए नागपुरी गीत से अंबा ने दिया झारखंडियत का संदेश। अंबा ने दिया संदेश कि ईडी की जांच से उन्हें फर्क नहीं पड़ता, अगर अंबा की गिरफ्तारी भी होती है तो वो मूलवासी कार्ड खेलेंगी। हालांकि amba prasad ने इस दौरान किसी भी राजनीतिक बात से परहेज किया।
मुझे लगता है कि अभी बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ है राजनीतिक में आए हुए, तो क्योंकि सार्वजनिक जीवन में जी रहे हैं तो मेरा चौबीस घंटा लोगों के बीच में जाता है। घर तो बहुत कम जाते हैं, मतलब सिर्फ रात में जाते हैं, रेस्ट करने के लिए जाते हैं, लेकिन ज़्यादा वक्त तो लोगों के बीच में बिताते हैं। तो हमारे अंदर और amba prasad को जानना पहचानना आ, मुझे लगता है कि बिल्कुल चाहिए। हम क्या हैं वो लोगों तक पहुंचना चाहिए।
आज झारखंड amba prasad का एक नया टैलेंट देख रहा है और निस्संदेह अंबा का यह अंदाज लोगों को भाएगा भी और चौंकाएगा भी। टीवी पैंतालीस के लिए रांची से अरविंद साहू के साथ अभिषेक भारती की रिपोर्ट।
तो देखिए, दो तरह की जिंदगी होती है। एक होती है आम जिंदगी। आम जिंदगी में क्या होता है, जैसे ही आप नाम लेंगे ईडी, हाथ पांव फूलने लगते हैं, ब्लड प्रेशर की समस्या होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है। और एक होती है अंबा जिंदगी। अंबा जिंदगी में जब आप नाम लेते हैं ईडी, तो आप एल्बम बनाने लगते हैं, आप गाने गाने लगते हैं। मतलब पहले आप नेता थे, विधायक थे, मंत्री बनने के आसार थे, लेकिन अब आप एक्टर भी हो गए, अब आप सिंगर भी हो गए। एक नया टैलेंट amba prasad का नजर आया। मैं प्रेस क्लब में बैठा था तो कुछ लोगों ने बोला, कह रहे इसलिए क्योंकि amba prasad की बात दिल्ली में बीजेपी वालों से चल रही है, amba prasad ने खुद ने बोला है, तो भाई जब बीजेपी वालों से बात हो रही है तो ईडी से क्या डरना। ये सुनी सुनाई बात है, मतलब मैं नहीं कह रहा, ये समझिए कि कोई और कह रहा है। मैं बस मीडिया के माध्यम से आपको बता रहा हूं कि इसकी भी संभावना है, या फिर बेफिक्री भी हो सकती है, इसको आप बेफिक्री कहिए कि अंबा की ये बेफिक्री है। amba prasad ने खुद बताया कि भाई दो घंटे से लेकर के छह घंटे के बीच में पूरा गाना तैयार कर दिया मैंने। मैं क्या बताऊं, अचानक से मन किया कि नहीं मुझे कुछ करना चाहिए, कुछ डिफरेंट करना चाहिए। सार्वजनिक जीवन में तो हमें अब समय नहीं मिलता है, लेकिन अभी इन दिनों थोड़ा सा समय निकाल करके सरहुल झारखंड का एक त्योहार है, पर्यावरण बचाने का संदेश देता है, तो ये तमाम संदेश इस गाने के माध्यम से amba prasad ने दिया। ये तो वो संदेश है जो amba prasad ने दिया, यानी कि जो बोला, लेकिन वो संदेश जो amba prasad ने नहीं बोला वो मैं आपको बता रहा हूं। पहला झारखंडियत का संदेश, दूसरा मूलवासी वाला संदेश, तीसरा ईडी को संदेश कि अगर पहली बार तो आदिवासी को गिरफ्तार करके गलती कर चुके हैं, दूसरी बार एक मूलवासी को गिरफ्तार करके अगर आप गलती करेंगे तो ये नामुद्दा जो है और ज्यादा बुलंद होगा। बीजेपी को संदेश कि भाई अपने ईडी को संभाल करके रखिए, ऐसा है कि मैं एक मूलवासी हूं यहाँ की, मुझे परेशान किया जाएगा तो मुसीबत आप लोगों को होगी। देखिए टीवी पैंतालीस के स्टेट हेड राकेश कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राकेश, अंबा कह रही थी कि इसमें राजनीति नहीं। अब ठीक है, अंबा खुद को तो राजनीति से दूर रख रही है, लेकिन राजनीति खुद को अंबा से दूर कैसे रखेगा भाई? ऐसे समय में amba prasad अगर गाना गा रही हैं, डांस कर रही हैं, झूम रही हैं, तो यह उनकी बेफिक्री है और टीवी पैंतालीस इस बेफिक्री को सलाम भी करता है। लेकिन राजनीतिक मायने तो हम निकालेंगे। राकेश, इसके क्या राजनीतिक मायने निकाले जाएं? क्योंकि प्रेस क्लब से निकली और उसके बाद सीधा ईडी के सवालों के जवाब दे रही है amba prasad, तो इसको कैसे देखें राकेश जी?
देखिए अभिषेक, ये पूरे मामले को अगर देखा जाए तो कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं और साथ साथ ये भी माना जा रहा है कि राजनीतिक जीवन में जब कहीं ना कहीं कुछ नया करने की इच्छा होती है तब इस तरह की चीज़ें सामने दिखाई पड़ती है। कई ऐसे बड़े नेता पहले भी इस तरह की चीज़ों को कर चुके हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल तब खड़ा हुआ कि जब उनको ईडी दफ्तर जाना था, ईडी बुलाया गया था, तब शायद हो सकता है कि उन्होंने सोचा हो कि आज का दिन काफ़ी अहम है और ईडी दफ्तर जाने के पहले एक पूरे मामले को एक दूसरी दिशा में ले जाया जाए जहाँ पर कहीं ना कहीं चर्चा का विषय बन पाए, और मुझे लगता है कि इसमें उनको कामयाबी भी मिली होगी। और जिस तरीके से इस लॉन्चिंग के बाद से बताया जा रहा है कि amba prasad जिस तरीके से पहले भी कुछ चीज़ों को करना चाहती थी, लेकिन कहीं वो समय नहीं मिल पा रहा था या फिर बाकी चीज़ें सामने नहीं आ पा रही थी, लेकिन जब ऐसा मौका था जब ईडी के दफ्तर जाना था और उनको लगता है कि आने वाले समय में कानूनी रूप से कहीं उनकी मुसीबतें न बढ़ जाएं, तो एक पब्लिक के बीच एक नया मैसेज भी देने की तैयारी की है कि किस तरीके से राजनीतिक जीवन में रहते हुए उन्होंने यहाँ के चीज़ों को ध्यान देते हुए रखा है और खास करके लोकल भाषा का इस्तेमाल किया गया है। और ऐसे मौके पे कहा जा सकता है कि अपने आप को इस बारे में भी स्थापित करने की कोशिश जरूर कर रही है कि वे इसी इलाके की हैं, यहीं की रहने वाली हैं, यहीं की बेटी हैं और इसका फायदा किस तरीके से राजनीतिक जीवन में लिया जा सकता है, इस पर भी चर्चा हो सकती है। लेकिन फिलहाल की बातचीत की जाए तो प्रेस क्लब में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया और सभी लोगों ने, सारे पत्रकारों ने एक बार सोचा था कि शायद amba prasad ईडी दफ्तर जाने के पहले कोई बड़ा खुलासा करेंगे, कुछ नई बातों को रखेंगी राजनीतिक दृष्टिकोण से और खास करके ईडी के बारे में या फिर अपने जांच एजेंसियों के बारे में इस तरह की चीजें सामने आएंगी जिसको लेकर शायद कहीं ना कहीं आज एक नई बात सामने आ सकती है। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से प्रेस क्लब में कार्यक्रम का आयोजन किया गया और उस दौरान जो खास करके इलाके लोकल लैंग्वेज में उनकी एक एल्बम लॉन्च की गई है, इसके बाद से नई बातें भी सामने आ रही हैं, राजनीतिक दृष्टिकोण से चीज़ें दूसरी तरफ डाइवर्ट होती नजर आ रही हैं। लेकिन ऐसे मौके पर जब इस तरह की चीज़ें आ रही हैं तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि उन्होंने तमाम लोगों का ध्यान अपनी ओर आकृष्ट करने में कामयाबी हासिल की है। जी
राकेश, एक सवाल यह है, देखिए मैं प्रेस क्लब में मौजूद था, मैं अंबा के कार्यक्रम को, उनके संबोधन को बहुत करीब से देख रहा था। मैंने उनसे सवाल भी पूछा कि मैडम क्या ये मास्टर स्ट्रोक है? मास्टर स्ट्रोक ऐसा है कि अंबा ओबीसी समुदाय से आती है, पहला, अंबा का जबरदस्त प्रभाव हजारीबाग बड़कागांव इलाके में है। अगर सब कुछ सही रहता, ईडी की दबिश नहीं होती तो शायद हो सकता था लोकसभा की प्रत्याशी भी होती amba prasad. इन सभी चीजों को जब आप एक समीकरण में देखते हैं, और ये थोड़ा सा अजीब है, मतलब मुझे लगता है कि देश में ये पहली बार होगा कि किसी पर ईडी की दबिश है, ईडी की दबिश है, ईडी पूछताछ कर रही है। बहुत हद तक तो संभावनाओं का बाजार गर्म था कि अंबा अरेस्ट हो जाएंगे, उनके भाई अरेस्ट हो जाएंगे, जो भी है, मतलब इस तरीके की अटकलें लग रही थी। और उससे पहले कोई आ करके और अपना एल्बम रिलीज कर रहा है, वो दिखा रहा है अपनी बेफिक्री, तो दो ही बातें हो सकती हैं, या तो उसको पता है कि ईडी उसका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, या फिर उसको ये पता है कि ईडी जो है उसको वो खुला चैलेंज देगा कि भाई मैं कहीं गलत ही नहीं हूं तो तुम मेरा बिगाड़ ही क्या पाओगे। मतलब इसमें दो ही तो चीजें होती, तीसरा तो कोई इसमें स्कोप बनता ही नहीं है। और दबे स्वर में खुलेआम तो कोई नहीं कह रहा था, दबे स्वर में बोल रहे थे लोग कि भाई लोकसभा चुनाव गुजरने दीजिए, फिर देखिए ईडी से इतनी बेफिक्र क्यों है amba prasad. राकेश जी,
देखिए, दो तीन बातों का आपने जिक्र किया जिस तरीके से निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि सभी को समाहित करने के बाद एक बात जरूर समझ में आ रही है कि अपनी जो रणनीति है खासकर राजनीतिक जीवन की, उसमें आज उन्होंने एक बड़ी कामयाबी के रूप में आगे बढ़ने का कदम बढ़ाया है। और साफ तौर पे कहा जा सकता है कि इसके बाद से इस पर जरूर चर्चा होगी कि कहीं amba prasad के कई ऐसे चीजें हैं जिसको आने वाले समय में चर्चा का विषय के रूप में देखा जा सकेगा। जहां तक लोकसभा के चुनाव की बात है, निश्चित तौर पर उनकी एक मनसा बताई जा रही थी कि शायद वो चुनाव लड़ने की तैयारी भी कर रही थी, हो सकता है कि हजारीबाग से, लेकिन अब की बात की जाए तो शायद कई चीजें अब बाहर निकल गई उस दायरे से। और जब जांच एजेंसियां उन पे काम करने लगी, जांच की दायरा बढ़ गया उनके ऊपर, तब जाकर अब ऐसी चीज को लाई है जिससे एक सुर्खियां भी उनको मिलेंगी, एक नई चीजें लोगों के बीच जाएंगी और कहीं ना कहीं आने वाले समय में जब राजनीतिक जीवन के दौरान उनको इस तरह की चीजों के साथ जनता के बीच जाने की बात आएगी तो एक अलग पहचान, अलग मुकाम भी हासिल होगा। क्योंकि स्थानीय स्तर पर अभी भी लोगों को इस बात की इच्छा रहती है कि जो लोग हमारे लोकल विधायक हैं, लोकल सांसद हैं और या लोकल जनप्रतिनिधि हैं, उनको किस तरीके से तवज्जो दिया जाए, इसकी चर्चा उस इलाके में ज़्यादा होती है जहां की रहने वाली है। तो उनका एक वोट बैंक भी है जो कि कहीं ना कहीं आज के दिन इस बारे में चर्चा करने लगा है। तो ईडी के दफ्तर जाने के पहले इस तरह से, से इस लॉन्चिंग को उसी रूप में देखा जा रहा है कि राजनीतिक जीवन का एक अध्याय जोड़ा जा सकता है जिसमें इनको सुर्खियां भी अलग तरीके से मिलेंगी और इनकी चर्चा भी होगी और इसके बाद से वे जनता के बीच किस रूप में जाएंगी ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल की बातचीत की जाए तो पूरी रणनीति के साथ amba prasad ने एक लॉन्च किया है वीडियो और उसके साथ साथ ये माना जा रहा है कि आने वाले समय में इस तरह की और भी चीजें सामने आ सकती हैं। जी
लेकिन एक बात तो है, एक आखिरी सवाल राकेश जी, कि आने वाला जो भविष्य होगा वो ये बात जरूर कहेगा कि एक विधायक ऐसी थी जिसने ईडी की दबिश के बीच में अपना एल्बम रिलीज किया, अपने सॉन्ग को रिलीज किया, जिसने मतलब जो अपना जो शौक है, जो शगल है, ईडी की आंखों में आंख डाल करके उसे पूरा किया। भले कल को क्या होगा ये तो पता नहीं है, लेकिन अंबा ने एक लकीर तो खींची दी है। आने वाली जो पीढ़ियां वो अंबा को इसीलिए याद करेंगी कि amba prasad ने मतलब ईडी के सामने एक ऐसी लकीर खींची थी कि मतलब आने वाली पीढ़ियां बोलेंगी कि देखो ईडी तो पूछताछ हो तो ऐसा हो, और गाएंगे हमारी अंबा सुपरस्टार, हमारी अंबा सुपरस्टार। राकेश जी,
देखिए अभिषेक, आपने जिस बात की ओर संकेत किया है मैं बार बार उस ओर जाना चाह रहा हूं। आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया था, बेफिक्री। इस शब्द के बड़े मायने आज के दिन देखे जा सकते हैं कि किस तरीके से बेफिक्री के साथ amba prasad आगे बढ़ रही हैं। यानी कि उनको पता है कि आने वाले समय में कानूनी जकड़न में अगर अब उनको ले जाया जाता है, कानून की प्रक्रिया उन पर लगती है और साथ साथ कुछ होता है तो लोग कई रूप में उनको जानेंगे। राजनीतिक जीवन में तो उनका एक अपना परिचय हो ही गया है और जिस इलाके से आती हैं उनका परिवार भी राजनीतिक जीवन से जुड़ा हुआ है, तो उनका एक अलग पहचान, अलग पहचान रहने के चलते लोग उनको चाहते भी हैं। आज की बात की जाए तो कहीं ना कहीं एक युवा नेता है और साथ साथ ये भी माना जाता है कि उनका एजुकेशन भी काफ़ी अच्छा हुआ है और इसके साथ साथ वो लोकल काफ़ी लोगों के साथ जुड़ी हुई हैं और अब जाकर बेफिक्री की जो बात आप कर रहे हैं तो इस एल्बम के माध्यम से बेफिक्री जताने की कोशिश की है कि चाहे कुछ भी हो वो जिस रूप में यहाँ मौजूद है उसी रूप में दिखाई पड़ेंगी और इस एल्बम के माध्यम से अपने आप को एक कदम और भी आगे बढ़ाने की कोशिश की है। और मुझे लगता है कि ईडी दफ्तर जाने के पहले इस बात को जारी करके एल्बम को ये संकेत जरूर दिया है कि चाहे कुछ भी हो अपने काम को वो आगे बढ़ाएंगी और मुझे लगता है कि आगे इनको इस इलाके में फायदा भी होगा और राजनीतिक जीवन में भी इसका लाभ वे उठा पाएंगी, जिस तरीके से बेफिक्री से वे आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हैं। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया राकेश जी आपका। भाई किस किस से बात करें, किस किस को रोएं, आराम बड़ी चीज है, सर ढककर सोएं। बेफिक्री का एक शेर है, बड़े शायर ने कहा है, लेकिन आप सोइएगा मत। ये खबर तो हमने आपको दिखा दी, amba prasad की बेफिक्री आपको दिखा दी, राकेश जी से बात भी हमने कर ली, लेकिन अब एक ऐसी खबर हम आपको दिखाएंगे जो देख के आप चौंकिएगा। झारखंड का एक जिला है सरायकेला। सरायकेला पुलिस की कारस्तानी देखिए। अगर आप पैसे वाले हैं तो इंसाफ मिलेगा, अगर आप गरीब हैं तो इंतजार मिलेगा। कैसे मिलेगा बाकायदा आंकड़ों के साथ आपको दिखाएंगे, कहीं जाइएगा मत, जो कहूंगा सच कहूंगा जारी रहेगा। बस एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और हम तुरंत हाजिर होते हैं। एक छोटा सा ब्रेक।